नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो जैसा मैं हर वीकेंड पर आप लोगों के लिए एक स्टॉक लेकर आता हूं, उसकी एनालिसिस करके आपको बताता हूं। तो इस बार जो मैंने स्टॉक सेलेक्ट किया है उसका नाम है Hindustan Unilever. तो Hindustan Unilever से पर मेरी काफ़ी दिनों से नज़र थी, क्योंकि अभी ये एक काफ़ी अच्छे ट्रेंड में आ चुका है। सो मैंने ये स्टॉक सेलेक्ट किया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से गुजारिश करूंगा कि जो भी मेरे दोस्त इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो है बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लें कि मैं आप लोगों के लिए मतलब ऐसी वीडियो जो लेकर आता हूं वो सबसे पहले आपको अपडेट हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं Hindustan Unilever की एनालिसिस आज हम। तो जैसा कि हम पीछे हम एक साल का चार्ट ले लेते हैं और एक साल के चार्ट में हम एनालिसिस करते हैं। तो हम ले लेते हैं, चलिए ये अक्टूबर, ये चलिए और पीछे से कुछ ले लेते हैं, तो यहाँ से ले लेते हैं, चलिए यहाँ से ठीक है। तो हम जो है एक अपना जो पीछे का जो सपोर्ट रेजिस्टेंस है उसको हम ड्रा करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो चलिए हम यहाँ चलते हैं। ये देखिए हमने यहाँ से चालू किया है, ये है अपना 14 मई और 2018। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे ये स्टॉक क्या हो रहा है, यहाँ पे स्टॉक जो है देखिए कंटिन्यू जो है हायर हाई हायर हाई बनाते हुए ऊपर की तरफ निकल रहा है। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया हुआ, जब हमको हायर हाई मिलने लग जाते हैं तो हम दो हायर हाई को इस तरह से पकड़ लेते हैं। ये देखिए अब हमने दो हायर हाई को इस तरह से यहाँ पर जो है ड्रॉ कर लिया। मैं चार्ट बड़ा कर लेता हूँ और आप लोग को चीज़ें अच्छे से क्लियर करते जाऊंगा आज, तो आप लोग को चीज़ें जो है अच्छे से समझ में आया करेंगी। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर दो हमको जो है दो हायर हाई मिल गए हैं। तो यहाँ पर हमने एक पहला हायर हाई यहाँ पे पकड़ा और दूसरा पकड़ा। दो हायर हाई पकड़ने के बाद हमने क्या किया, यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी। अब ये देखिए अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इस ट्रेंड लाइन को कंटिन्यू ऊपर की तरफ जो है हम ये देखिए इस तरह से हम कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं, ये देखिए 1 time 2 time 3 time 4 time 5 time 6 time, यहाँ पर कंटिन्यू इस ट्रेंड लाइन के ऊपर Hindustan Unilever ने 6 टाइम जो है सस्टेन किया है। और 6 टाइम सस्टेन करने के बाद यहाँ पर देखिए इसका यहाँ पर एक ब्रेकआउट दे दिया है। और यहाँ पर भी जो है, यहाँ पर देखिए जो एक हाई लगा हुआ था, यहाँ पर हम रेजिस्टेंस पकड़ लेंगे इसका। तो इस तरह से रेजिस्टेंस देखिए हमने पकड़ लिया। तो देखिए अभी हम यहाँ पर ट्रेडिंग किस तरह से करते हैं, जो हमारा यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न हमारा क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर अगर ये स्टॉक ऊपर की तरफ ब्रेक करता तो हम हमारी जो है स्ट्रेटेजी क्या होती। तो देखिए जब ये इसको ये जो हाई पिछला लगा हुआ था, ये हाई क्रॉस करने के बाद जब ये ब्रेकआउट करता और ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पर रीटेस्ट करने के लिए आता है। देखिए कभी भी किसी भी स्टॉक में अगर ब्रेकआउट होता है तो उसमें जो है आपको मल्टी कंफर्मेशन चाहिए होती है। आप एक ब्रेकआउट और एक कैंडल के सिर पर आप जो है उसमें एंट्री नहीं ले सकते। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर ये देखिए जो पिछला हाई है इस हाई को जो है यहाँ पर आकर 1, 2, 3 और 4 टाइम टेस्ट कर रहा है। देखिए जब कभी भी मार्केट में इस तरह का सिनेरियो बनता है, रेजिस्टेंस पर जाकर कोई भी स्टॉक काफी देर तक सस्टेन करता है, तो वहां पर देखिए एक तो हमको वॉल्यूम का जो है वॉल्यूम की हेल्प लेनी होती है और दूसरा हमको जो है RSI की हेल्प लेनी होती है। तो यहाँ पर देखिए RSI क्या दिखा रहा है, ये देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर ये जो स्टॉक है एक ही लेवल पर काफी देर से सस्टेन कर रहा है, 1780 और ये जो है 1800 के लेवल पर जो है काफी दिनों से, मतलब समझ लीजिए आप कह सकते हैं एक महीने से यहाँ पर सस्टेन कर रहा है। बट यहाँ पर ये देखिए RSI आपको क्या दिखा रहा है, यहाँ प्राइस तो ऊपर की तरफ निकल रहा है बट RSI देखिए आपको क्या दिखा रहा है, RSI जो है नीचे का इंडिकेशन कर रहा है। तो देखिए इस तरह के हम RSI को कहते हैं बियरिश डाइवर्जेंस, ठीक है। जो प्राइस नीचे की तरफ कंटिन्यू आ रहा हो और जो है RSI ऊपर की तरफ निकल रहा हो तो वो होता है बुलिश डाइवर्जेंस। और ये जो पिक्चर आपके सामने है इसको हम कहते हैं बियरिश डाइवर्जेंस। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक क्लियर कट हो गया कि हम यहाँ पर जो है सेल साइड का ट्रेड लेंगे। और देखिए यहाँ पर हमको मल्टी कंफर्मेशन मिल रही है। यहाँ पर ये जो कैंडल रेड कलर की बनी है ये आप देख सकते हैं, इस जो है ये बियरिश एंगल्फिंग कैंडल है। एक तो यहाँ पर बियरिश एंगल्फिंग कैंडल मिल गई, सेकंड हमारा जो है इसका ब्रेकआउट हो गया, थर्ड जो सबसे बड़ी बात है वो यहाँ पर जो है बियरिश डाइवर्जेंस का है। तो यहाँ पर हमारा क्लियर कट ट्रेड जो है एग्जीक्यूट हो गया। और ये देखिए ये कहाँ तक नीचे आया है, ये देखिए ये पीछे जहां इसका पिछला सपोर्ट था ये नियर अबाउट उसके पास तक ये आया हुआ है। ये देखिए इसको हम थोड़ा सा यहाँ सॉरी इसको हम इस तरह से ले लेते हैं, ये देखिए इस तरह से हमने ले लिया। चलिए ठीक है, मैं आशा करता हूं कि आप लोग को यहाँ तक जो है चीजें समझ में आ गई होंगी। चलिए अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और ये जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई थी इसको हम जो है डिलीट कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, अभी जिस तरह से हमने यहाँ पर हायर हाई के लिए हमने जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई थी, अब सेम चीज हमको देखिए सेम चीजें जो है आगे के लिए फॉलो करती जानी है। मार्केट अपने आप चलती जाएगी, पैटर्न आपको अपने आप मिलते जाएंगे। बस आपकी आंखें इतनी ट्रेंड होनी चाहिए कि आप जो है पैटर्न मार्केट में जो है ढूंढ सकें। तो यहाँ पर अब देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर मार्केट ने सपोर्ट लेने के बाद जो है काफी टाइम जो है आप कह सकते हैं 15 दिनों तक यहाँ पर सस्टेन किया है। और देखिए हमने क्या किया है, हमने पीछे से यहाँ पर अपनी एक इस तरह से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है, ठीक है। अब हमको यहाँ पर ये जो है स्टॉक इस सपोर्ट पर मिला है। अब इस सपोर्ट पर देखिए जो हमको स्टॉक मिला है, हम यहाँ पर इमीडिएट हम एंट्री नहीं ले लेंगे। हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम देखिए हम ये जो हमारी ट्रेंड लाइन जो है हम इसको जो है एक्सटेंड कर लेंगे और जब इसका ब्रेकआउट होगा तब हम यहाँ पर ट्रेड लेंगे, ठीक है। अभी देखिए मैं यहाँ इसको भी जो है डिलीट करके चलता हूँ। आगे भी मैं आपको कई तरह के डाइवर्जेंस दिखाऊंगा, आज की वीडियो में बहुत मजा आने वाला, ध्यान से देखिएगा, बहुत नॉलेजेबल वीडियो है। अब ये देखिए इसका देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर लो लगा, उसके बाद ये अगला जो लो लगा ये पिछले लो से नीचे है, मतलब ये प्राइस जो है इस प्राइस से नीचे है, मतलब यहाँ पर लोअर लो लग रहे हैं। और आप नीचे देखिए क्या हो रहा है, ये देखिए यहाँ पर आप जैसा देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर लोअर लो लग रहे हैं, बट नीचे जो है RSI क्या दिखा रहा है आपको, जो है बुलिश डाइवर्जेंस दिखा रहा है। देखिए जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको एक पिक्चर दिखाई जिसमें आपने बेयरिश डाइवर्जेंस के बारे में सीखा। अब मैं यहाँ पर आपको ये चीज बता रहा हूं कि जो है बुलिश डाइवर्जेंस किस तरह से फॉर्म होते हैं और बुलिश डाइवर्जेंस किस तरह से काम करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये देखिए स्टॉक जो है लोअर लो बना रहा है, बट ये देखिए RSI जो है बुलिश डाइवर्जेंस बना रहा है। तो ये देखिए हमारे पास देखिए कितनी कंफर्मेशन हो गई। देखिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि जो है आपका जो है ट्रेड जो होना चाहिए वो मल्टी कंफर्मेशन पर होना चाहिए। किसी एक कंफर्मेशन के बदौलत जो है आप अपना पैसा यहाँ पर लूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए देखिए पैसा आपका है बहुत सोच समझ कर लगाना है। अभी यहाँ पर देखिए एक तो हमारे पास कितनी कंफर्मेशन है मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक यहाँ पर सपोर्ट है, ठीक है, यहाँ पर सपोर्ट पर हमको ये मिल गया है, और दूसरा जो है ये देखिए ट्रेंड लाइन का ब्रेक आउट हो रहा है, और तीसरा जो है ये देखिए बुलिश डाइवर्जेंस, सबसे बड़ा रीजन यहाँ पर ट्रेड लेने का, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब ब्रेकआउट हुआ है, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है, उसके बाद हम ये वेट करेंगे जो इसका पिछला हाई लगा हुआ है इसको क्रॉस कर दे। अब देखिए इसको यहाँ पर क्रॉस किया है, क्रॉस करने के बाद रीटेस्ट किया और उसके बाद देखिए बूम, ठीक है, आप देख सकते हैं उसका सीधा ये ऊपर की तरफ गया है। अभी देखिए अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो पीछे कुछ सपोर्ट मिला हुआ है, हम इस सपोर्ट को ये देखिए जो इसका रेजिस्टेंस था यहाँ पर आके इसका सपोर्ट बन चुका है। ये मैं ड्रॉ इसलिए कर ले रहा हूँ कि आगे के लिए मतलब आपको सिखाने में जो है आसानी होगी। तो यहाँ पर मैं पिक्चर थोड़ी बड़ी कर लेता हूँ। चलिए हम यहाँ तक थे, अब हम जो है इससे आगे निकलते हैं। तो अब मैं इस ट्रेंड लाइन को भी डिलीट कर देता हूं कि पिक्चर साफ होगी और आपको अच्छे से दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर ये देखिए ये जो है कंटिन्यू सस्टेन करने के बाद ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ, उसको यहाँ पर भी एक हर्डल था इसके 1675 के लेवल पर, इस हर्डल को भी देखिए ब्रेकआउट किया है। ब्रेकआउट करने के बाद जो है रिटेस्ट किया है, रिटेस्ट करने के बाद फिर ये ऊपर की तरफ निकल गया है। अभी देखिए अभी हम जो हमने ये जो ड्रॉ करके रखा हुआ है इसको हम आगे के लिए थोड़ा एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है, यहाँ तक हम एक्सटेंड कर देते हैं इसको, ठीक है। और चलिए अब हम आगे चलते हैं। आगे देखिए क्या हो रहा है। अब यहाँ पर भी देखिए आपको देखिए मार्केट में क्या चीजें पकड़नी है। सबसे पहली बात तो जो है आपने सीखना है हायर हाई और हायर लो के बारे में कि मार्केट में हायर हाई किस तरह से फॉर्म होते हैं और वो किस तरह से बिहेव करते हैं, और हायर लो को पकड़ना है कि हायर लो मार्केट में किस तरह से फॉर्म होते हैं और किस तरह से बिहेव करते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक हाई लगा और जो हम अब क्या करेंगे यहाँ पर जो है एक इस तरह से हम रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लेंगे कि क्योंकि ये रेजिस्टेंस हमको आने वाले टाइम में काम आएगा, ठीक है। अभी देखिए अभी फिर ये स्टॉक नीचे की तरफ आया, नीचे की तरफ आके फिर ये हमको देखिए इसी रेजिस्टेंस पर मिला है। तो यहाँ पर देखिए अब हमको स्टॉक जब ये दूसरी बार मिला है तो यहाँ पर एक पैटर्न फॉर्म हो गया है जिसको हम कहते हैं डबल टॉप। देखिए कि कोई भी स्टॉक अगर एक लेवल पर जाकर नीचे गिरता है और नीचे गिरने के बाद फिर अगर उस लेवल पर पहुंचता है तो उस सिचुएशन में हम उसको डबल टॉप बॉटम कहते हैं। देखिए आंखों को आपको ट्रेंड अगर कर लेंगे तो आपको जो है मार्केट से पैटर्न अपने आप मिलने लग जाएंगे, आपको जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए अब हमने यहाँ पर हमको डबल टॉप पैटर्न मिल गया है। सेकंड हमको यहाँ पर देखिए एक बुलिश बियरिश एंगल्फिंग कैंडल मिल गई है, तो ये हमारा कंफर्मेशन हो गया। यहाँ से हम सेल कर सकते हैं और हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, जो पीछे हमने ये सपोर्ट ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये सपोर्ट जो ड्रॉ करके रखा हुआ है ये हमारा टारगेट होगा। तो देखिए यहाँ पर फाइनली हमको जो है 1850 रुपये से लेकर नीचे जो है 1650 रुपये तक नियर अबाउट हमको 200 रुपीज़ की यहाँ पर मूवमेंट मिल गई। अब देखिए ये सपोर्ट पर है, ये सपोर्ट पर आने के बाद हम क्या करते हैं, सपोर्ट पर आने के बाद हम बाय करते हैं। और बाय भी कब करते हैं, जब हमको वहां पर कुछ मल्टी कंफर्मेशन मिल जाती है तब हम वहां पर बाय करते हैं। अभी हम इसी सपोर्ट को देखिए थोड़ा और आगे के लिए ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, देखिए इस जो Hindustan Unilever है इसमें एक ही तरह के पैटर्न जो है बार बार फॉर्म होते हैं, ये इसका बिहेवियर है, ठीक है। मैं इसके बिहेवियर को अच्छे से समझता हूं क्योंकि मैं इसमें काफी दिनों से ट्रेड करता हूं और मैं Hindustan Unilever से मैंने काफी अच्छे पैसे भी कंटिन्यू में बनाता रहता हूं। तो यहाँ पर देखिए जैसा मैंने अभी पिक्चर आपको पीछे दिखाई थी, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर भी अगर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी एक ये देखिए हायर, ये देखिए ये जो हाई था, ठीक है, इस हाई से ऊपर है। अब ये जो लो है इससे नीचे है, ये लो इससे नीचे है। हमको यहाँ पर देखिए जो इस तरह से देखिए हम फॉर्म कर लेंगे, जब हमको यहाँ पर दो हायर लो मिल गए तो हमने यहाँ पर एक पैटर्न इस तरह से ड्रॉ कर लिया। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। तो यहाँ पर जब हमको दो हायर लो मिल गए तो हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लिया। अब आगे के लिए हम क्या करेंगे, हम आगे के लिए इसी ट्रेंड लाइन को जो है हम एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है। तो अभी देखिए हमको यहाँ पर क्या हो रहा है, ये देखिए अब यहाँ पर सपोर्ट पर जैसे मैंने यहाँ से तो आपको बता दिया था सेल करना है, अब यहाँ पर सपोर्ट पे हमने किस तरह से बाइंग करनी है। तो यहाँ देखिए एक सपोर्ट पे जो है सेम, अब देखिए आप देख सकते हैं कि इसमें जो पैटर्न जो मैंने ड्रॉ किए हुए हैं सेम अभी इसी तरह के पैटर्न हमने अभी थोड़ी देर पहले ड्रॉ किए थे, जो ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक ऊपर की तरफ आया था और वहां पर एक आपने देखा था कि एक बुलिश डाइवर्जेंस भी बना था। तो देखिए अब हम यहाँ पर सेम चीज अब हम फॉलो करेंगे। यहाँ देखिए अब क्या हो रहा है, यहाँ पर भी एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो रहा है, ये स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट पर है और जो है ये देखिए आप यहाँ, ये देखिए, ये देखिए अब यहाँ पर जो ये स्टॉक है वो तो इसी लेवल पर है, ये देखिए 1650 और 1660 के लेवल पर ही है। बट यहाँ पर जो RSI ने जो डाइवर्जेंस दिखाया है ये बुलिश डाइवर्जेंस दिखा दिया है, ठीक है ना। तो देखिए कई लोग ऐसे होते हैं कि बुलिश डाइवर्जेंस देखते ही मार्केट में जंप कर देते हैं, ठीक है ना, वो कंफर्मेशन का वेट नहीं करते। बट हमने देखिए हमारा पैसा जो है बहुत हार्ड अर्न मनी होता है, तो इसको हमने बहुत सोच समझकर मार्केट में लगाना होता है। देखिए मार्केट में ऐसे टाइम पर पैसे लगाइए कि पैसे लगाते ही कुछ ही दिनों में, अगर आप इंट्राडे करते हैं तो कुछ कुछ ही मिनटों में आपका टारगेट हिट हो, ठीक है। आप अपना प्रॉफिट बुक करिए और वहां से फटाफट निकलिए। तो यहाँ पर देखिए बुलिश डाइवर्जेंस बना, सेम पैटर्न बना। यहाँ पर एक तो देखिए आप हमारे पास यहाँ पर कौन कौन से कंफर्मेशन है, यहाँ पर एक कंफर्मेशन है। देखिए हमको ये जो है प्राइस जो है यहाँ पर सपोर्ट पर है, ठीक है। सेकंड यहाँ पर जो है इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ, और थर्ड जो है यहाँ पर जो है बुलिश डाइवर्जेंस यहाँ पर बना हुआ है RSI में। तो यहाँ पर हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है, उसके बाद ये देखिए रीटेस्ट हुआ है। रीटेस्ट होने के बाद वैसे देखिए अगर आप होल्डिंग रख सकते हैं तो ये देखिए कितना अच्छा ऊपर गया है, ठीक है, 2290 रुपये का लमसम। लेकिन अभी हम यहाँ पर छोटी छोटी चीज़ों को लेकर चल रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ें सीख रहे हैं, ठीक है ना। तो इसलिए हम जो है इसमें हम जल्दबाजी नहीं करेंगे अभी। अब देखिए अभी हम ये ट्रेंड लाइन को अब हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हम ये जो सपोर्ट हमने ड्रॉ करके रखा हुआ है इस सपोर्ट को हम एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं कि एक ही सपोर्ट हमने नीचे ड्रॉ करके रखी हुई है और उसी सपोर्ट को हम एक्सटेंड करते जा रहे हैं और मार्केट हमको बार बार उसी लेवल पर मिल रही है, बार बार उसी तरह के पैटर्न फॉर्म हो रहे हैं, उसी तरह से ट्रेंड लाइन फॉर्म हो रही है, उसी तरह से सपोर्ट फॉर्म हो रहा है, उसी तरह से सपोर्ट पर आने के बाद मार्केट सस्टेन कर रही है, उसी तरह से RSI form हो रहा है। तो ये सब चीजें जो है हमको अपने माइंड में रखनी होती हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए जैसा मैंने देखिए मैं आपको जो चीज बताता हूं उसको जरा आप थोड़ा ध्यान से सुना करिए और जो है उसके प्रैक्टिस किया करिए। जो चीजें मैं यहाँ पर करता हूँ, जो चीजें आप देखते हैं, उसको जब तक आप इंप्लीमेंट नहीं करेंगे आप अपने ट्रेडिंग में, तब तक आपको चीजें देखिए इस समय अभी आपको समझा रहा हूँ तो आपको चीजें समझ में आ जाएंगी, बट जब आप इंप्लीमेंट करने जाएंगे तो वहां पर चीजें आपको अच्छी तरह से क्लियर नहीं हो पाएंगी, ठीक है। तो इसलिए कभी भी जो है वीडियो देखने के बाद उसको इम्प्लीमेंट करिए, उसके ऊपर प्रैक्टिस करिए, उससे जो है मतलब आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी और मार्केट से मतलब आप अच्छे पैसे बना सकते हैं। अभी यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर भी देखिए सेम, ये देखिए यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर भी, ये देखिए यहाँ पर एक अपना हायर लो लगा 1 2, फिर यहाँ पर ये हायर लो लगा, फिर हायर लो से यहाँ से रिवर्स हुआ, फिर देखिए हमको कहाँ पर मिल रहा है, फिर सेम लेवल पर मिल रहा है। इसी सपोर्ट पर आकर ये देखिए कि इसने कितना अच्छा एक हैमर कैंडल बनाया है। हैमर कैंडल बनाने के बाद ये देखिए एक इसने बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न भी बना दिया है। तो अभी देखिए अभी हमारा ट्रेड जो है हमको कहाँ पर हमको लेना चाहिए। देखिए अब मैं आपको बता देता हूँ, कभी भी सपोर्ट पर आने के मतलब Hindustan Unilever का मैं आपको बिहेवियर बताने जा रहा हूँ। ये सपोर्ट पर आने के बाद, ठीक है ना, ये पीछे से एक लोअर लो लगाते हुए आता है और सपोर्ट पर आने के बाद ये कुछ टाइम सस्टेन करता है। कुछ टाइम सस्टेन करने का जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो काफी अच्छी एक मूवमेंट देखे जाता है। तो यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर भी हम जो है जहां पर ये काफी टाइम से यहाँ पर जो लेवल बार बार टच करता है उसको भी हम ड्रॉ कर लेंगे। 1765 रुपये का ये लेवल है। तो ये देखिए हमने इस लेवल को भी ड्रॉ कर लिया। यहाँ पर जो है ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पर हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ, ठीक है। तो अभी देखिए अब क्या हो रहा है, यहाँ पर देखिए अभी कंटिन्यू ऊपर की तरफ निकलने की तैयारी कर रहा है। यहाँ देखिए क्या हो रहा है, देखिए पैटर्न के अंदर पैटर्न छुपे होते हैं, बस आपको जो है देखने का नजरिया चाहिए। अब यहाँ पर देखिए आप जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए एक फ्लैग टाइप का पैटर्न फॉर्म हो गया है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और जो है चीजें आपको जो है फिर अच्छे से दिखने लग जाएंगी। ये देखिए यहाँ पर जो है एक फ्लैग पैटर्न फॉर्म हो गया है, आप देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए हम सिर्फ एक फ्लैग पैटर्न के भी है, मतलब इसकी बदौलत हम यहाँ पर ट्रेड नहीं ले लेंगे। यहाँ पर देखिए पीछे से हम इसका जो पीछे का हाई लगा हुआ है इसको भी हम जो है ड्रॉ करके रखेंगे। यहाँ देखिए यहाँ पे इसका एक हाई लगा हुआ है। देखिए ये जो मैं ड्रॉ करता हूँ ये एक जोन होता है, रेजिस्टेंस जोन होता है। एक तो रेजिस्टेंस लेवल होता है और एक रेजिस्टेंस जोन होता है। रेजिस्टेंस जोन वो होता है जिसमें प्राइस 20 से 25 रुपए के अंदर ऊपर नीचे घूमता रहता है, और रेजिस्टेंस लेवल एक जो है पर्टिकुलर प्राइस होता है, ठीक है। तो आप ये चीजें जो है जरा समझिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर एक तो इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हो रहा है, सेकंड जो है यहाँ पर फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हो रहा है। ये पैटर्न का ब्रेकआउट होने के बाद देखिए जब फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट होता है तो वहां पर बहुत अच्छी एक मूवमेंट मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए कितना अच्छा एक मूवमेंट हुआ है। अगर अभी इसी को हम अगर लंबे और लॉन्ग व्यू से अगर हम फॉर्म करेंगे तो ये देखिए जो पीछे हमने सपोर्ट ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये देखिए अब यहाँ पर हमको एक लॉन्ग व्यू में हमको एक यहाँ पे देखिए क्या देखने को मिल रहा है, रेंज, ठीक है। यहाँ पर हमको एक रेंज देखने को मिल रही है। ऊपर की जो रेंज है वो है 1850 रुपए की, नीचे की जो रेंज है वो है 1700 रुपए की। मतलब ये 150 रुपए की ये जो है एक रेंज बनी हुई थी और ये रेंज 20 नवंबर से लेकर के 23 सितंबर, 20 नवंबर 18 से 23 सितंबर 19 नियर अबाउट ये एक साल की रेंज थी, ठीक है। अब ये एक साल की रेंज जब ब्रेक हुई है तो आपको पता है कि मतलब अभी मार्केट में कितनी अच्छी मूवमेंट Hindustan Unilever में चल रही है, वो सेम मतलब इसीलिए चल रही है, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर देखिए फ्लैग पैटर्न का भी ब्रेकआउट हुआ, रेंज का भी ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। तो इसलिए जो है अब ये कंटिन्यू ऊपर की तरफ है। अब यहाँ पर देखिए सेम जैसे मतलब आपको मैं बताया इसका बिहेवियर, ठीक है। यहाँ देखिए यहाँ पर भी इसने जो है, अब मैं इसको यहाँ पर भी एक ड्रॉ कर देता हूँ, ये सपोर्ट की तरह काम जो कर रहा है। अब ये पीछे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए इतना रहने देते हैं। यहाँ देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर भी एक ये कंटिन्यू इस तरह से देख लीजिए कि ये देखिए लोअर लो बनाते हुए आ रहा था। और सॉरी, हम नीचे RSI भी देख लेते हैं, ठीक है। नहीं, RSI जो है मतलब सेम पर्टिकुलर जैसे स्टॉक बिहेव कर रहा है उसी तरह से ये भी बिहेव कर रहा है। तो मतलब देखिए ऐसे टाइम पे हमको RSI देखना एक जरूरी होता है। देखिए आप जो है मेरे चार्ट में कोई बहुत ज़्यादा इंडिकेटर नहीं देखेंगे, मैं सिर्फ एक जो है RSI का यूज़ करता हूँ, दूसरा मैं कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करता हूँ। बाकी जो कुछ डायनेमिक सपोर्ट होते हैं, मूविंग एवरेज वगैरह, वो सारी चीज़ें मैं यूज़ कर लेता हूँ। बट मैं जो ज़्यादा फॉलो करता हूँ वो प्राइस को फॉलो करता हूँ। मेरी अपनी कुछ स्ट्रेटजीज हैं जो मेरी सेल्फ मेड मैंने खुद बनाई है स्ट्रेटजीज, मैं उस पर काम करता हूँ। और जो है मतलब मेरे सेटअप अपने खुद के बनाए हुए हैं, मैं उस सेटअप पर काम करता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं जो है ज़्यादातर इंट्राडे Trading को मैं पसंद करता हूँ। चलिए पहले हम इसको क्लियर कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर सपोर्ट पर आने के बाद, यहाँ ये जो सपोर्ट पर आया है, सपोर्ट पर आने के बाद देखिए यहाँ पर कितना टाइम ये सस्टेन हुआ है, ये देखिए आप ये देख सकते हैं। उसके बाद जब इसका यहाँ पर ब्रेकआउट होगा तब हमारी यहाँ पर जाकर एंट्री होगी, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर ये स्टॉक आकर क्यों मतलब 10 से 15 दिन यहाँ पर सस्टेन हुआ है, आप देख सकते हैं, बता सकते हैं यहाँ पर क्या चीज है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए पीछे एक यहाँ पर रेजिस्टेंस है, ये जो आप देख सकते हैं, ये देखिए पीछे का रेजिस्टेंस जो है यहाँ पर फॉर्म हो रखा है। तो इसीलिए ये स्टॉक यहाँ पर आके कुछ टाइम तक यहाँ पर रुका है। और यहाँ पर अगर आप एक चीज और देखेंगे तो यहाँ पर आपको पैटर्न एक और देखने को मिलेगा, वो पैटर्न है ये देखिए फ्लैग पैटर्न, ठीक है। ये देखिए ये है फ्लैग पैटर्न, ठीक है। देखिए जो मार्केट में जो मूवमेंट होती है ना, उसमें कंटिन्यू पैटर्न के अंदर पैटर्न बनते जाते हैं। आपको अपनी आईज को इतना ट्रेन करना है कि मतलब आप जो है उन पैटर्न को फाइंड कर सकें और उस पैटर्न के ब्रेकआउट का जो है भरपूर बेनिफिट उठा सकें, ठीक है। अभी देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर ब्रेकआउट करने के बाद देखिए कितनी अच्छी यहाँ पर मूवमेंट दी है। और यहाँ पर आकर देखिए क्यों यहाँ पर रुका है, एक हफ्ते से 10 दिन यहाँ पर क्यों रुका है। अभी जैसे मैंने आपको ये बताया ना, देखिए Hindustan Unilever में एक ही चीजें बार बार होती हैं, एक ही चीजें बार बार होती हैं, बस आप उसको कैच कर लीजिए कि यहाँ पर ये चीजें क्या मतलब कौन सी वो चीजें हैं जो बार बार यहाँ पर ये स्टॉक उसी चीज के पीछे काम करता है, वही पैटर्न ज्यादातर फॉलो करता है। यहाँ पर देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि ये रेजिस्टेंस इसके लिए यहाँ पर काम कर रहा था, इसलिए यहाँ पर आके थोड़े टाइम यहाँ पर रुका था। और यहाँ पर जैसा आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर एक जो हाई लगा हुआ था यहाँ पर, ये देखिए, ठीक है। तो ये देखिए ये इसके लिए ये पीछे जो हाई लगा हुआ था ये लेवल था इसका 2190 रुपए का। तो 2190 रुपए के पास आकर देखिए इसने हफ्ता 10 दिन यहाँ पर जो है सस्टेन किया है और फाइनली इसको ब्रेकआउट कर दिया है। अभी मेरे कुछ दोस्त अपने मन में ये भी सोच रहे होंगे यार यहाँ पर तो एक पैटर्न और बना है बट सर ने यहाँ पर बताया नहीं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर इस तरह से देखिए ये एक पैटर्न बना है, ठीक है, वो मैं क्लियर कर देता हूँ। इसको हम कह सकते हैं ट्रायंगल पैटर्न, ठीक है। चाहे इसको आप ट्रायंगल पैटर्न के रूप में ले लीजिए, चाहे आप इसको फ्लैग पैटर्न के रूप में ले लीजिए, ठीक है ना। पैटर्न वो भी सेम काम करता है, पैटर्न ये भी सेम काम करता है, ठीक है ना। तो अभी देखिए हमने जो एनालिसिस की है उस तरह से आपको देखिए बिल्कुल उम्मीद करता हूं कि आप लोग का एनालिसिस जो है समझ में आई होगी, ठीक है ना। और ये देखिए अभी यहाँ पर आने वाले टाइम में क्या हो सकता है, देखिए अभी अब क्योंकि ये स्टॉक जो है ना अपने जो है लाइफ टाइम हाई पर ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है ना। तो इसमें इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अभी इसका जो लेवल ये लगा हुआ है 2300 रुपये का। देखिए अब इसमें अगर आपको कोई भी अगर फ्रेश एंट्री करनी हो तो आप जो है 2300 रुपये के ऊपर अगर जब स्टॉक निकलता है, कुछ देर सस्टेन करता है, तब आप इसमें जो है ट्रेड करिए। अदरवाइज जो है मतलब अभी इसमें रुकिए, क्योंकि जो है देखिए अभी ये नीचे स्टॉक कुछ आ सकता है। मैंने नीचे से ये ट्रेंड लाइन ये ड्रॉ कर ली है, ठीक है ना। एक ट्रेंड लाइन तो ये है, ठीक है। सेकंड ट्रेंड लाइन जो है ये बनती है, ये देखिए, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ये सब चीज़ें डिलीट कर देता हूँ और मैं मतलब थोड़ा आपको लॉन्ग व्यू से समझा देता हूँ कि मतलब यहाँ पर स्टॉक में आने वाले टाइम में क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये जरा ध्यान से देखिएगा। ये देखिए एक तो हमने ये ट्रेंड लाइन पकड़ ली है नीचे से, जो जहाँ से मतलब कंटिन्यू सपोर्ट लेते हुए आ रहा था। ये जो ट्रेंड लाइन है हमारी 2018 से इधर मैं ड्रॉ करके रखी हुई है। तो देखिए सबसे पहला तो जो ये सपोर्ट ले सकता है अगर ये नीचे की तरफ आता है, ठीक है ना। और इसका मैं 200 की मूविंग एवरेज भी देख लेता हूं कि अभी ये इस टाइम कहां पर है। देखिए एग्जैक्टली इस सपोर्ट पर है 200 की मूविंग एवरेज नियर अबाउट 1920 रुपए के लेवल पर, ठीक है। तो अभी काफी नीचे है, इसमें अभी डरने की कोई बात नहीं है। तो देखिए अगर ये जो है अभी देखिए इसका ये जो हायर हाई लगा हुआ है, फर्स्ट हायर हाई ये है, सेकंड हायर हाई ये है। मैं आपको जो है इधर से समझा देता हूँ अच्छे से, आपको जो है पिक्चर क्लियर हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से, एक मिनट यार, इसको मैं जो है ना व्हाइट ले लेता हूँ और जो है समझ में आएगा आपको। तो ये देखिए ये हायर हाई लगा हुआ है, ये देखिए हायर लो, फिर ये हायर हाई, फिर ये हायर लो, फिर ये हायर हाई, ठीक है। इसको डिलीट करूँ यार, नहीं समझ अच्छे से नहीं मतलब ये ड्रॉ हुआ है, ठीक है। चलिए मैं दोबारा करता हूँ। ये देखिए ये एक हायर हाई लगा, ये एक हायर लो लगा, ये एक हायर हाई लगा, ये एक हायर लो लगा। अभी देखिए ये फिर ये हायर हाई बना रहा है। तो देखिए अभी हमारा जो है सेल साइड हमारा कहां पर एक्टिवेट होगा, हमारा सेल साइड एक्टिवेट हो सकता है यहाँ पर इस लेवल पर। मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए क्योंकि ये इसका जो है लास्ट टाइम हायर लो इसका ये लगा हुआ है। जब ये लेवल ब्रेक होगा 2150 रुपए का, ठीक है, ये 2150 रुपए का लेवल जब ब्रेक होगा तो आपको स्टॉक यहाँ पर 2000 मतलब 100 रुपए की क्लियर कट मूवमेंट नीचे आपको मिलेगी, बिल्कुल 100% आपको 100 रुपए की मूवमेंट यहाँ नीचे मिलेगी। और उसके बाद अगर ये लेवल भी ब्रेक करता है, अगर ये लेवल भी ब्रेक करता है 2150 रुपये का, फिर सब जो है ये स्टॉक आपको 1850 और 1900 रुपये के लेवल पर दिख सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं जो अब आपसे बात कर रहा था इंट्राडे के बारे में, तो मेरा जो है देखिए, मैं इंट्राडे मेरे को बहुत पसंद है और मतलब शायद ही कोई ऐसा दिन होता होगा जिस दिन मैं इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, ठीक है ना। तो इंट्राडे से मतलब समझ लीजिए मैं एक मोहब्बत करता हूँ, इतना मतलब मुझे लगाव है इंट्राडे से, क्योंकि इंट्राडे देखिए एक ऐसी जगह है जहां पर आप बहुत ही थोड़े समय में बहुत ही थोड़े पैसों से काफी अच्छे पैसे बना सकते हैं, अपना कैपिटल बहुत बड़ा कर सकते हैं, बशर्ते आपको उसके बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए। विदाउट नॉलेज अगर आप करते हैं तब तो उससे डेंजरस चीज कुछ भी नहीं हो सकती। देखिए अगर किसी भी मान लीजिए अगर आप गाड़ी को चलानी ही नहीं आती है और गाड़ी का स्टीयरिंग पकड़ के बैठ गए तो ऑब्वियसली आप जो है एक्सीडेंट करेंगे, ठीक है ना। तो सेम चीज यहाँ पर अप्लाई होती है कि अगर आपको शेयर मार्केट के बारे में नॉलेज नहीं है, टेक्निकल एनालिसिस आपको नहीं आती है और अगर आपने यहाँ पर इंट्राडे करने के लिए बैठ गए तो 100% है कि आप लॉस करके ही उठेंगे। सो जो है मतलब आप पहले इसको सीखिए, आपको सीखना हो तो आप मुझसे सीख सकते हैं, मुझसे नहीं तो किसी से भी सीखिए, ठीक है ना। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप सिर्फ मेरे से ही सीखिए, आप किसी से भी सीखिए। बहुत लोग अच्छे से अच्छे लोग पड़े हुए हैं यहाँ पर सिखाने के लिए। फर्स्ट पहले आप सीखिए, उसके बाद यहाँ पर आप इंट्राडे ट्रेडिंग चालू करिए, पोजिशनल चालू करिए कुछ या फ्यूचर में कुछ भी, ठीक है ना। बट मतलब सीखना सबसे ज़्यादा जरूरी है। देखिए मैंने अपना जो है चैनल, मेरा एक चैनल है टेलीग्राम का, वहां पर मैं अक्सर चार्ट पोस्ट करते रहता हूं। उस चार्ट के जरिए भी आप सीख सकते हैं, लिंक उसका मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप चाहें तो वहां से जाके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। और आप लोगों के लिए मैं इसी तरह से हर वीक नॉलेजेबल वीडियो लेके आता रहता हूँ। अभी देखिए मेरे को कुछ टाइम नहीं मिल पा रहा है, नहीं तो मैं पैटर्न पे जो है काफ़ी वीडियो मैंने पूरी एक सीरीज बनानी है। अब मेरे को जैसे ही टाइम मिलेगा वैसे ही जो है मैं आप लोगों के लिए पैटर्न के ऊपर मैं लेकर आऊँगा पूरी सीरीज। उसमें आपको बताऊंगा कि किस तरह से जो है स्टॉक बिहेव, जो स्टॉक का बिहेवियर होता है उसको कैसे पकड़ा जाता है, स्टॉक की मूवमेंट कैसे पकड़ी जाती है, किस लेवल पर जाके स्टॉक जो है बिल्कुल रॉकेट की तरह निकलता है, ठीक है ना। तो वो सारे पैटर्न जो है किस तरह से आपने फाइंड करने हैं, आपको अपनी आंखों को किस तरह से ट्रेन करना है उन पैटर्न को ढूंढने के लिए, ये सब चीजें आपको बताऊंगा, ठीक है ना। फिलहाल आपके लिए मैं जो स्टॉक लेकर आ रहा हूँ इसे सीखिए। टेलीग्राम पर जाइए, टेलीग्राम पे चार्ट फॉलो करिए, वहां पर मैंने कई बुक्स भी दे रखी हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो उस बुक्स के जरिए आपको काफी नॉलेज मिल सकती है। चलिए ठीक है, बाकी मेरे जो भी दोस्त सज्जन यहाँ पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को जो है मेरी मेल आईडी पर मेरे को मेल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए thank you, आज के लिए इतना ही।